जो छात्र हैं, मैं भी एक छात्र अभी भी हूँ, इस एज में लगता है ना छोड़ देते हैं, हार मान लेते हैं, लेकिन उस वक्त ही ना अ, मैं खुद भी किया, हार नहीं मानना चाहिए। थोड़ा लगता है नहीं हो पाएगा, छोड़ देते हैं, लेकिन नहीं, उसी वक्त ना खुद को और स्ट्रांग करना चाहिए। आप लोगों से भी कहूँगा, दिक्कतें तो हर के बीच आती है, लेकिन उससे भाग जाना सही बात नहीं है, उससे लड़ो, ज़्यादा फ़ायदा करता है और सक्सेस मिलेगा।
नमस्कार, मेरा नाम है निखिल, आप देख रहे हैं News4Nation. वो कहते हैं ना कि अगर हौसला बुलंद हो तो सफलताएं आपके कदम जरूर चूमती हैं। तो हमारे साथ आज मौजूद हैं दिव्यांशु जी, जिन्होंने नीट क्वालिफाई किया है, अच्छे अंकों के साथ नीट क्वालिफाई किया है। हालांकि घर की आर्थिक स्थिति उतनी सही नहीं थी, पिताजी किसान थे, इसके बावजूद इनकी मेहनत रंग लाई है और यह इस मुकाम पर पहुंचे हैं। अ, हमारे साथ बात करने के लिए दिव्यांशु जी हैं, इनसे बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई।
जी धन्यवाद।
अच्छा दिव्यांशु जी, ये बताइए कि पिताजी किसान और एक बड़ा लक्ष्य आपके पास और अ, तमाम तरह की कठिनाइयाँ, बाधाएं आपके सामने होंगी और आपको अपने लक्ष्य भी दिख रहे होंगे, तो किस प्रकार से इन सब चीज़ों से निकलते हुए और क्या कुछ कठिनाइयाँ आई, क्या कुछ बाधाएं आई आपके अ, मुकाम तक पहुंचने में?
जी मेरे जो सपने थे डॉक्टर बनने का, एक तरह से देखा जाए बहुत कठिन है। पिताजी उतने सक्षम भी नहीं थे। शुरुआत में तो लगा नहीं हो पाएगा, दिक्कतें बहुत हैं आगे। फिर उर्मिला प्रताप सुपर थर्टी का देखा तो वहाँ लगा सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे, किसी तरह से हुए। फिर वहाँ जाने के बाद लग गया कि नहीं, मेहनत करने से और वहाँ का जो वातावरण मिला वहाँ से होता हुआ अभी यहाँ पे।
अच्छा, उर्मिला प्रताप सुपर थर्टी का कितना सहयोग रहा आप लोग को इस सफलता को हासिल करने में? क्या अ, क्या कुछ सुविधाएं वहाँ मिलती थी और अ, मतलब जो फैकल्टी थे, जो टीचर्स थे, वो किस प्रकार से थे और वहाँ की अ, क्या कुछ इन्वायरमेंट रही थी जो आप लोग को मदद की कि आपने सफलता हासिल की?
जी वहाँ जो एनवायरनमेंट मिलता है ना, वो बाहर मिस करते हैं लोग। मुझे वहाँ का अच्छा लगा कि जो बच्चे एक साथ डिस्कस करते हैं और टीचर्स इतने अनुभवी होते हैं कि नीट का ऐसे क्या करता है, हर चीज़ उनको पता हो, हर चीज़ गाइडलाइंस मिला हम लोगों को, तो वो चीज़ों का बेनिफिट ले पाए वहाँ से।
अच्छा, वहाँ जो टीचर्स थे वो हॉस्टल वगैरह भी था वहाँ पे?
जी हॉस्टल था और फ़ोन्स वगैरह कुछ नहीं रखना पड़ता था वहाँ, सब मना था।
अच्छा, आज के डेट में फ़ोन अगर किसी को दो मिनट के लिए फ़ोन अगर हटा दिया जाए तो अजीब सा मतलब मचल जाते हैं, तो कैसे आप लोग कर लेते थे मतलब?
शुरुआत में तो बहुत दिक्कत हुआ कि लगा सुन के ही फ़ोन कैसे नहीं, फिर जब सबके पास नहीं था तो दो तीन दिन के बाद हम भी यूज़ टू हो गए थे तो रहने लगे थे। किताबों से दोस्ती हो जाती है वहाँ।
अच्छा, किताबों से दोस्ती हो जाती है। अक्सर अमूमन लोगों को देखे तो फ़ोन से दोस्ती रहती है, आप लोगों की किताबों से दोस्ती हो जाती है।
जी दो साल के लिए हटना पड़ा उन सब चीज़ों से, लेकिन अब लग रहा है ठीक उस समय हट गया, अब फ़ोन ज़्यादा चला पाएंगे, दिक्कत नहीं।
अब फ़ोन ज़्यादा चला पाएंगे।
जी
अच्छा, ये बताइए दिव्यांशु जी, आप का आगे क्या करना है और क्या कुछ लक्ष्य और हैं?
अभी तो फ़िलहाल मतलब जो कॉलेज मिलेगा शायद आईजीएमएस मिल सके, वहाँ से एमबीबीएस की पढ़ाई करनी है, फिर लोगों को सर्व करना, देश को सर्व करना।
देश को सर्व करना है। अच्छा, ये बताइए कि जो छात्र जो हैं, जो आप, आप आज एक मुकाम पर हासिल हुए हैं, कहीं ना कहीं आपको देख करके कुछ लोग प्रभावित भी हो सकते हैं, तो उन छात्रों के लिए क्या कुछ टिप्स देना चाहेंगे आप?
जी, जो छात्र हैं, मैं भी एक छात्र अभी भी हूँ, इस एज में लगता है ना छोड़ देते हैं, हार मान लेते हैं, लेकिन उस वक्त ही ना आ, मैं खुद भी किया, हार नहीं मानना चाहिए। थोड़ा लगता है नहीं हो पाएगा, छोड़ देते हैं, लेकिन नहीं, उसी वक्त ना खुद को और स्ट्रांग करना चाहिए। आप लोगों से भी कहूँगा, दिक्कतें तो हर के बीच आती है, लेकिन उससे भाग जाना सही बात नहीं है, उससे लड़ो, ज़्यादा फ़ायदा करता है, सक्सेस मिलेगा।
अच्छा दिव्यांशु जी, कभी ऐसा जीवन में आया कि लगा कि नहीं अब छोड़ देना चाहिए पढ़ाई और मतलब कमाई, घर की अगर बात की जाए तो थोड़ा आर्थिक स्थिति उतनी मजबूत ना होने के, कभी ऐसा लगा कि नहीं पढ़ाई को अब एक साइड रख करके, जैसा कि आप बता रहे हैं कि हार, हार हर किसी के जीवन में आता है, तो कहीं ना कहीं उससे ऊपर कैसे उभरे आप?
ऐसा सोचना हर के साथ हो ही जाता है कि हार मान लेते हैं वगैरह वगैरह, लेकिन उस समय ना अपने अपने घर के बारे में सोचो, अभी जो हालत है, अब तुम भी ऐसे ही कर लोगे तो सही हो कहाँ पाया, हम भी उसी जनरेशन में चले जाएंगे, चीज़ें वहीं की वहीं रह जाएंगी। लेकिन यदि हम वहाँ से सोच लें कि पढ़ाई कर लें, मेहनत कर लें, तो घर का स्थिति सुधर सकती है, तो वहाँ से हमें इंस्पिरेशन मिलता।
तो वहाँ से आपको इंस्पिरेशन मिला। और कुछ जो नए यंग लोग हैं, यंग छात्र हैं, उनके लिए?
यंग छात्र हैं वो ना फ़ोन पे अभी मैं खुद देख रहा हूँ, खुद को भी देखता हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम दे देते हैं, पता नहीं चलता कब का समय कितना चला गया। समय बहुत इंपॉर्टेंट है, उस चीज़ को जो समझ लिया, यूटिलाइज़ करेगा, आगे बढ़ेंगे।
तो बिल्कुल समय बहुत इम्पॉर्टेंट है, यही इनका संदेश है छात्रों के लिए। उस समय को यूटिलाइज़ करें, हालांकि फ़ोन वगैरह के लिए जो इन्होंने कहा है तो उससे थोड़ी दूरी ज़रूर बनाएं। देखते रहिए News4Nation, बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।